हे, स्वागत है आप सभी का नए एपिसोड में। मैं हूं लवकुश और आप देख रहे हैं LavkushyadavVlogs। तो ये वीडियो स्पेशली बीएड के छात्रों के लिए है, जो लोग बीएड करना चाहते हैं इस वर्ष, चाहे वो फाइनल ईयर पास कर चुके हों या फिर अपेयरिंग में हों, उनके लिए सभी के लिए सबसे पहले लखनऊ विश्वविद्यालय एंट्रेंस का एग्जाम कराता है, उसके लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। मैं हूं लवकुश और आप देख रहे हैं LavkushyadavVlogs। बहुत सारे सवाल हैं, उनकी बहुत सारी जानकारियां हैं जो आपको बतानी है, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि जो बीएड का ये सत्र चलेगा वो है 21 और 22, और टोटल जो सत्र होगा दो साल का 21 और 23 हो जाएगा। इसके लिए लखनऊ विश्वविद्यालय एंट्रेंस करा रहा है। लगभग पिछले 2-3 वर्षों से लखनऊ विश्वविद्यालय को ही हर बार मौका मिल रहा है, टेंडर मिल रहा है कि वही जो भी बीएड द्वितीय वर्ष की जो भी यूपी का है, इसका एंट्रेंस का एग्जाम लखनऊ विश्वविद्यालय कराता है। ठीक है, अब आगे की बात आती है कि रजिस्ट्रेशन कब से कब तक होगा। ठीक है, तो 18 फरवरी से जो है रजिस्ट्रेशन आपका स्टार्ट है और ये चलेगा आपका 15 मार्च तक। 18 फरवरी से 15 मार्च तक अगर आप ऑनलाइन आवेदन करते हैं तो आपको सिर्फ जो भी निर्धारित शुल्क है वही लगेगा और अन्य कोई लेट चार्ज नहीं लगेगा। अब बात कर लेते हैं कि कितना किसका शुल्क लगेगा। जनरल और ओबीसी का 1500 रुपये लगेगा। ठीक है, जनरल ओबीसी के लिए सेम प्राइस है, और जो एससी एसटी हैं उनके लिए 750 रुपये। तो जो कोई भी जनरल ओबीसी है आवेदन करना चाहता है, आपको 1500 रुपये ऑनलाइन पेमेंट करना पड़ेगा और एससी एसटी के लिए 750 रुपये करने पड़ेंगे। ठीक है, ये तो बात रही ऑनलाइन की। उसके बाद फिर से जो है अगर डेट नहीं कर पाते हैं आप, विलंब शुल्क के साथ अगर आप करेंगे तो आपका जनरल ओबीसी के लिए 1000 विलंब शुल्क है और एससी एसटी के लिए 500 रुपये। तो कोशिश करें कि पहले ही भर लें। अपेयरिंग वाले भी डाल सकते हैं, जो लोग ग्रेजुएट मतलब कंप्लीट हो गए वो भी डाल सकते हैं। ठीक है, अब कुछ सवाल और हैं आपके। ठीक है, कि परीक्षाएं कब होंगी, तो संभावित जो डेट है वो 19 मई को एग्जाम्स होंगे बीएड एंट्रेंस के, वो आपको निर्धारित सेंटर जो दिया जाएगा वहाँ पे परीक्षाएं होंगी। अभी आपके लिए तैयारी करने के लिए भी अच्छा खासा मौका है और कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। एंट्रेंस में लगभग सभी बच्चे पास हो जाते हैं। अच्छा रैंक आएगा तो गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, अगर अच्छा रैंक नहीं आता तो कोई भी कॉलेज प्राइवेट मिल जाता है आसानी से, तो ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। अगला क्वेश्चन आता है कि फॉर्म भरते समय क्या-क्या लगेगा। ठीक है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लग रहा है, तो ये आप थोड़ा सावधानी से समझें। High school, inter, graduation first year, second year, third year, ये तो आपके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट लगेंगे, प्लस आधार कार्ड, एक मोबाइल नंबर, एक ईमेल आईडी वैलिड लगेगा। ठीक है, उसके बाद आय, जाति, निवास लगेगा, आपका फिंगरप्रिंट लगेगा। फिंगरप्रिंट देने के लिए आपको नीली स्याही में अपना फिंगर ऐसे रब करना है इतना, और उसके बाद किसी पेपर पे स्क्रीन कर देना है। ठीक है, वो पांचों फिंगर लगेंगे। ठीक है, दूसरी बात क्या आती है, सिग्नेचर लगेगा, फ़ोटो लगेगा, ये स्कैन लगेंगे, इतने सारे डॉक्यूमेंट आपको रखने हैं जब आप ऑनलाइन करने के लिए जाएं, इतने सारे दस्तावेज और बैंक अकाउंट खास करके, और ये कैंडिडेट का लगेगा या उनके पिता का या उनके माता का, ठीक है, जो भी उसमें नाम हो वही अकाउंट नंबर लगेगा, ठीक है। दूसरी बात क्या आती है कि अब कौन-कौन आवेदन कर सकता है, कौन नहीं कर सकता है, ठीक है। तो आप ये जान लीजिए जो लोग ग्रेजुएट फाइनल हो चुके हैं वो तो ऑलरेडी करें, वो पूरा सक्षम है। जो लोग अपेयरिंग हैं वो भी कर सकते हैं। अब बात कुछ आती है कि कितने परसेंटेज पास वाले बीएड कर सकते हैं। मिनिमम 50% अगर पास हैं आप ग्रेजुएशन में, बीए बीएससी बीकॉम अगर आपका 50% है तो आप बीएड करने के लिए एलिजिबल हैं, आप एंट्रेंस दे सकते हैं। अगर 50% नहीं है तो आप एलिजिबल नहीं हैं। तो जो लोग पास हैं उनके लिए तो क्लियर है कि 50% है तो आप अप्लाई करिए। जो लोग अपेयरिंग हैं वो निसंकोच डालें, रिजल्ट आपका उम्मीद करें कि 50% आएगा, नहीं आता है तो फिर आप एलिजिबल नहीं रहेंगे। दूसरी बात, जो लोग एलिजिबल नहीं है वो क्या करें, जिनका 50% नहीं वो बीएड कैसे करें? तो आप बीएड से पहले 2 साल ग्रेजुएशन करिए, सॉरी पोस्ट ग्रेजुएशन करिए, एमए करिए, एमएससी करिए, एमकॉम करिए, जो भी मास्टर कोर्स है आपका उसमें आप 50% लेके आइए, ठीक है। तो कम से कम वो 50% होना चाहिए, फिर आपको वहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो I think इस वीडियो में जो भी बताना था बता चुके हैं लगभग लगभग चीज़ें। अगर अभी कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। हाँ, अब बात आती है कि फॉर्म भरा कैसे जाएगा। तो ऐसे मौखिक बताने में समझ नहीं आता, फॉर्म भरने के लिए बहुत जल्द ही कल परसों में कोशिश करेंगे कि एक वीडियो आ जाए कि किस तरह से, कहाँ से, कैसे बीएड का फॉर्म अप्लाई करना है। चलिए, ये तो बात रही बीएड करने से रिलेटेड। अब बात आती है कि अगर बीएड करना है तो अभी से सतर्क हो जाइए, ठीक है। बीएड करने के लिए आपको सही कॉलेज ढूंढना है, किस कॉलेज में आप जाएं जो आपके लिए एकदम सूटेबल हो। क्लास से रिलेटेड, क्लास करना है कि नहीं करना है, किट मिलेगी कि नहीं मिलेगी, कितना चार्ज लगेगा, कितना फीस लगेगा, एक्स्ट्रा कितना लगेगा, वो सारी चीज़ें आप क्लियर कर लें, ठीक है, जिसमें अन्य कोई खर्चा ना लगे, आपको किसी तरह की असुविधा ना हो। अगर आप कहीं कोई काम कर रहे हैं तो आप वो आसानी से करते रहें, क्लास की कोई दिक्कत ना हो, आप कोचिंग कर रहे हैं, जो भी कुछ कर रहे हैं। तो सीधे से सिंपल शब्दों में बात यह है कि आप जहां कहीं भी एंट्रेंस के लिए आवेदन करिए, अन्यथा फॉर्म भरने के लिए आप हमें भी संपर्क कर सकते हैं और एडमिशन करने के लिए आप पूरा आमंत्रित हैं, आप हमारे यहाँ एडमिशन ले सकते हैं आसानी से। एडमिशन क्वेरी के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, एडमिशन क्वेरी करके अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए, हम आपको वहाँ पे ज़रूर कांटेक्ट करेंगे। या फिर हमारा कॉन्टैक्ट नंबर व्हाट्सअप नंबर है eight eight five eight four five three one six five, आप इस पर सिर्फ व्हाट्सअप करें, कॉल ना करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। सारी डिटेल भेज दें। अगर फॉर्म भरने से संबंधित कोई असुविधा है, कोई परेशानी आ रही है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, दिए गए मोबाइल नंबर पर आप व्हाट्सअप से संपर्क कर सकते हैं। जितना हो सकेगा हेल्प की जाएगी, जितना टाइम पॉसिबल हो पाएगा, ठीक है। एडमिशन के लिए आप हमें संपर्क कर सकते हैं, कोई असुविधा नहीं होगी। कहीं से भी हैं, ऑल यूपी आप कहीं से भी हैं, लखनऊ, उत्तर प्रदेश, कानपुर, गाज़ियाबाद, नोएडा, कहीं से भी हैं आप हैं, आप अवेलेबल, रायबरेली, मतलब नियर बाई यूपी पूरा कहीं से आप आवेदन कर सकते हैं, हमारे यहाँ से बीएड कर सकते हैं, किसी प्रकार की सुविधा नहीं होगी। और बाहर के जो बच्चे हैं उनके लिए ख़ास तौर पे ये बताते चलें किसी भी ब्रोकरेज में ना फंसें, यहीं से ब्रोकरेज शुरू हो जाता है। आपका ऑनलाइन फॉर्म अगर किसी ने कर लिया, ओटीपी और पासवर्ड उसके पास है, तो फिर आप उसके मन मुताबिक ही कॉलेज में एडमिशन ले पाएंगे। तो सभी बच्चों से अनुरोध है, जो लोग बीएड करना चाहते हैं किसी ब्रोकरेज में ना फंसें। जिनके पास कॉलेज है या जो जिस कॉलेज से जुड़ा उनसे संपर्क करके तभी उनके अंडर में आप जाएँ, नहीं तो वो आपको कहीं भी कहीं भी कुदाते रहते हैं, इस स्कूल में उस स्कूल में, बीच में घूस वूस खाते रहते हैं। वो सब समस्या ना आए तो आप डायरेक्ट कॉलेज में आइए, हमसे संपर्क करिए, आप हमारे कॉलेज में एडमिशन लीजिए, कोई आपको सुविधा नहीं होगी किसी प्रकार की, सारी सुविधाएं मिलेंगी, ठीक है। और र्यूमर पे मत जाइए जब तक रियलिटी अपने कानों से देख सुन न लीजिए, ठीक है ना। तो बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आप चीज़ें समझ गए होंगे क्लियरिटी से। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका लाख लाख शुक्रिया। जो लोग नए हैं सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, जो लोग पुराने हैं आपको लाख लाख धन्यवाद। इसी तरह आप चैनल पर सपोर्ट बनाए रहिए और जो भी समस्याएं आप हमें बताते रहिए, हम वीडियो के माध्यम से आपसे रूबरू होते रहेंगे। तो चलिए, बेस्ट ऑफ लक, बीएड करिए, अपने करियर बनाइए and thank you for watching. हम मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड, तब के लिए thank you and bye bye.